हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Narendra और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज के टॉपिक में मैं आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट फीचर्स के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, अक्सर क्या होता है, जो आप किसी भी पार्टी के पास अकाउंट्स का काम करते हो तो तीन ही चीज़ें आप करते हो। तीन का मतलब कौन-कौन सी? एक तो आप परचेज की एंट्री करते हो, सेकंड आप सेल्स की एंट्री करते हो और थर्ड क्या करते हो, आपकी पेमेंट एंड रिसिप्ट, वो एंट्री के अंतर्गत आप उसको मान सकते हो। तो दोस्तों क्या होता है, किसी चीज़ को आप पचास रुपये में खरीद के और उसकी जो Purchase Rate है पचास रुपये है, उसकी जो सेल रेट है आपने साठ रुपये रखी है या फिर कम रखी है, तो आप परचेज के बाद उसको जैसे सेल करते हो तो आप लोग क्या करते हो, उसमें फिक्स मार्जिन का पता नहीं रहता कि कौन से Product में कितना मार्जिन हमें मिल रहा है या फिर अमाउंट कितना मिल रहा है। तो ये काफ़ी लोगों के प्रॉब्लम आती है और बहुत से लोग जैसे मान लो आधा परसेंट का मार्जिन मिल रहा है उनको या एक परसेंट का मिल रहा है। तो एक जो मैंने Report बनाई है तो उसमें क्या होगा, जैसे आप परचेज की एंट्री करते हो तो एंट्री करने के बाद आपको Purchase Rate और सेल रेट, आपको आपका जो बिल है, बिल आपने चढ़ाया, चढ़ाने के बाद उसकी जो भी रेट है, यानी एक बार एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपके लिए परचेज का बिल भी चढ़ा के बताऊंगा और मैंने जो सिस्टम बना रखा है उसको एक बार मैं आपके लिए दिखा देता हूं। उसमें क्या होगा, जो भी आपने परचेज के बिल चढ़ा रखे हैं, यानी क्या होता है, ज़्यादातर बहुत सी जो पार्टी होती है या फिर बहुत से जो ऑपरेटर्स होते हैं तो उनको इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं रहती है। तो बहुत से जो Product है उनकी जो खरीद रेट आ रही है, यानी जो भी Purchase Rate आती है उससे भी कम rate में वो सेल कर देते हैं। तो दोस्तों ये जो सिस्टम है एक बार मैं आपके लिए बता देता हूँ, बताने के बाद आपको अच्छे से समझ में आएगा कि मैं किस प्रोसेस के बारे में आपके लिए बता रहा हूँ। तो अक्सर क्या होता है, जो भी आप परचेज का इनवॉइस चढ़ाते हो, परचेज का इनवॉइस चढ़ाने के बाद आपकी जो भी सेल रेट है वो भी आप एंटर करते हो। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ आपके लिए कि आपने जो आइटम जिस rate में ख़रीदा है और उसकी जो सेल प्राइस है और Purchase प्राइस है, Purchase प्राइस दस रुपये है और बारह रुपये आपकी सेल प्राइस है, तो डिफरेंस कितना हुआ, दो रुपये का, यानी दो रुपये आपको Profit मिला है। तो आपकी Purchase Rate का कितना परसेंट वो Profit है, यानी एक बार इस रिपोर्ट को आप देखिए, उसके बाद आपको पता चलेगा जो मैंने परचेज के इनवॉइस चढ़ा रखे हैं, तो जो रिपोर्ट है उसके बारे में आपके लिए बता देता हूँ, इससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये रिपोर्ट है, काफ़ी समय इसमें बनाने में लगता है और इससे क्या होगा, आपको ये पता चल जाएगा कि यानी इस महीने की जो भी आपने परचेज के इनवॉइस चढ़ाए हैं, यानी दिसंबर के अगर आपने जितने भी परचेज के इनवॉइस चढ़ाए हैं, अगर 1 दिसंबर से 8 दिसंबर के डेटा चेक करना चाहते हो, यानी जो भी परचेज आपने की है तो उसकी जो सेल्स रेट है, यानी आपने गलत तो नहीं डाल रखी है, तो उसका भी आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों ये जो रिपोर्ट है इसको आप एक बार देख लीजिए, उसके बाद आप अच्छे से समझ जाओगे। तो यहाँ पे इस रिपोर्ट को देखने के लिए आपको डिस्प्ले पे क्लिक करना है और अकाउंट्स बुक पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शंस है अकाउंट रजिस्टर कॉलम वन, जो इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद परचेज रजिस्टर पे आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको ऑल परचेज टाइप आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपकी ऑल पार्टीज आपको सेलेक्ट करनी है और मेरे पास इस पे परचेज के जो इनवॉइस है वो कम है, तो अगर आपके पास ज़्यादा है तो उसका भी आप पता कर सकते हो, कम है तो भी आप पता कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो ये बना रखा है, यानी जो सिस्टम बना रखा है, इसको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे प्रॉफिट अमाउंट का जो ऑप्शन है इस पे मैंने क्लिक किया और यहाँ से आपको एक मैंने इसका जो Format बना रखा है मार्जिन परसेंटेज, तो इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद first date to last date आपको एंटर करनी है और जैसे मैं एफ टू प्रेस करूँगा तो यहाँ पे मेरे सामने एक रिपोर्ट सामने आएगी। तो इसमें आपको क्या-क्या आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये जो रिपोर्ट है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बिजनेस का जो पार्ट है, फर्स्ट पार्ट क्या है, सेल परचेज। अगर सेल परचेज आप अच्छे से करोगे तभी तो आपको पता चलेगा ना कि आप मार्जिन पे काम कर रहे हो या फिर मतलब जैसे आपको लगता है दो परसेंट आपको मिल रहा है या आधा परसेंट आपको मिल रहा है। तो ये भी एक्चुअल में लोगों को पता नहीं रहता कि कौन सा आइटम क्या रेट में आप खरीद रहे हो, किस रेट में आप बेच रहे हो, मार्जिन इसमें कितना परसेंट आपको मिल रहा है। जो सेल परचेज का जो डिफरेंस है, यानी मैंने पच्चीस रुपये का आइटम खरीदा था और चालीस रुपये इसकी रेट है, इसके बाद पंद्रह रुपये का मुझे इसमें प्रॉफिट मिलेगा। अगर इसको परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं तो सैंतीस पॉइंट पचास इसका मार्जिन हो रहा है। ये मैंने मेरे हिसाब से आइटम चढ़ाए थे, लेकिन आपकी जो भी एक्चुअल रेट है, यानी Purchase Rate आपकी हंड्रेड है, एक सौ दस में बेच रहे हो आप, एक सौ आठ में बेच रहे हो, जो भी आपकी रेट है उस हिसाब से आपको सेल रेट रखनी है। और उसके बाद ये जो मैंने जो सिस्टम बनाया है तो इसमें आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे ये जो आइटम है, फर्स्ट आइटम है, पच्चीस रुपये इसकी प्राइस है और इसकी जो सेल रेट है कितनी है, चालीस रुपये, और इस पे प्रॉफिट कितना मिला है, पंद्रह रुपये का, इसका मार्जिन कितना है, सैंतीस रुपये पचास पैसे। तो दोस्तों ये जो डिटेल है इसमें मैंने एक चार से और चार बारह डेट मैंने एंटर करी है और उसके अंदर जो भी परचेज के इनवॉइस आए हैं, यानी वो नंबर ऑफ इनवॉइस कितने भी हो सकते हैं, लेकिन मैंने ये जो कोडिंग कर रखी है इसमें only item, purchase rate, sale rate, profit और मार्जिन, यही चीज़ें शो करेगी। अगर आप भी जैसे परचेज का इनवॉइस चढ़ाते हो, चढ़ाने के बाद इस तरह की अगर रिपोर्ट आप बनाओगे, बनाने के लिए आपको इसमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो इसका जो Format है अगर आप चाहते हो तो ये आपको पेड आपको मिलेगा, क्योंकि इसमें काफ़ी समय लगता है बनाने में। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट को आप चेक कर लेते हो, यानी परचेज के इनवॉइस, जैसे आज की डेट में आपने जितने भी परचेज के इनवॉइस चढ़ाए हैं, यानी सकता है आपने चार इनवॉइस चढ़ाए हैं या फिर पांच इनवॉइस चढ़ाए हैं, तो इसमें क्या होगा कि आपके जितने भी आइटम उसमें एक्टिव हुए होंगे, यानी जैसे मान लो उसमें बीस तरह के आइटम आपके पास आए हैं, तो बीस में से आपने जो किसी की रेट डाल रखी है या नहीं डाल रखी है, और डाल भी रखी है तो उसमें मार्जिन कितना परसेंट आपको मिल रहा है, तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि ये आइटम आपने इतने का खरीदा था, इतने का आप बेच रहे हो, Purchase Rate साठ रुपये है, सेल रेट आपने पचास कर रखी है। तो ये भी आप, इससे भी आप बच सकते हो, क्योंकि वैसे आप जैसे सेल्स में बिल बना के बेचोगे तो बहुत से पार्टी है जो बिल्कुल एक्टिव है। एक्टिव का मतलब आप समझ सकते हो कि कोई भी आइटम है तो वो एक बिल बनाने में चाहे दस मिनट लगे या पाँच मिनट लगे, वो उनकी रेट देखने के बाद ही उस बिल को फाइनल करते हैं। यानी जैसे कोई भी बिल है, बिल एक्चुअल में जैसे मान लो बहुत से जो प्रोडक्ट होते हैं जो रेगुलर बिकते हैं उनका मालूम रहता है उनको एक पेटी कितने की है या फिर एक पीस कितने का है, तो उस हिसाब से वो आइडिया लगा लेते हैं, हाँ इतना अमाउंट है, बिल्कुल सही है। लेकिन बहुत से ऐसे डिस्ट्रीब्यूटर है या फिर जिन्होंने भी कोई एजेंसी ले रखी है या फिर बहुत से ऐसे हैं जिनको समय नहीं मिल पाता है, तो वो अपना जो यानी जैसे ऑफिस है या फिर जो भी डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट है वहाँ पे नहीं बैठ पाते हैं। तो दोस्तों ऐसी सिचुएशन में आप क्या कर सकते हो, जाके आपको ये रिपोर्ट आपको चेक करनी है। अगर इसमें आपको कोई कम मार्जिन आपको मिल रहा है तो उसको आपको चेक करना है किस तरीके से इसकी सेल्स रेट डाली है, डाली है तो क्यों गलत डाली है भाई, किस हिसाब से आपने डाली है, तो ये वाली रिपोर्ट आप चेक कर सकते हो। तो नेक्स्ट जो मैं एक परचेज का इनवॉइस आपके लिए चढ़ा के दिखाऊंगा, तो यहाँ पे मैंने चार बारह डेट एंटर करी थी, तो मैं पाँच बारह को एक परचेज का इनवॉइस आपके लिए चढ़ा के दिखा देता हूँ कि जो आपका परचेज का जो इनवॉइस चढ़ाने का जो सिस्टम रहेगा, जो सिस्टम है वही रहेगा।
अभी एक पाँच बारह डेट मैंने एंटर करी, यहाँ पे मैंने इनवॉइस नंबर एंटर किया, पार्टी का नाम मैं लिख देता हूँ। पार्टी का नाम लिखने के बाद यहाँ पे जो भी कोई भी आइटम मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने फिफ्टी सेलेक्ट किया। इसके बाद इसकी जो सेल रेट है वो भी मैं देख लेता हूँ कि यहाँ पे इसकी जो सेल्स रेट है, सेल्स रेट है इसकी तेईस रुपये और छिहत्तर पैसे और इसकी Purchase Rate है बाईस रुपये पिचासी पैसे। तो दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही परचेज का इनवॉइस चढ़ाते हो तो उसी टाइम पे आपको देख लेना है कि सेल्स रेट आपने डाल रखी है या नहीं डाल रखी। अगर नहीं डाल रखी है तो आपको यहाँ पे आइटम के अंदर आपको सेल्स रेट डालना कंपलसरी है, तभी आप बिल बनाते समय आपकी रेट यहीं से पिक होती है। अगर आप मैनुअल डालते हो तो ओनली उस इनवॉइस में ही आपकी रेट डलेगी। उसके बाद जैसे आप नया आइटम बनाओगे तो उसमें क्या होगा, आपको दोबारा से रेट आपको डालनी पड़ेगी। तो आपको जो भी आइटम नया बनाते हो या फिर कोई आइटम परचेज करते हो तो उसकी जो सेल रेट है आइटम बनाते समय ही आपको डालनी है। तो इसमें अलग-अलग प्रोसेस होते हैं। जो सेल्स रेट का जो सिस्टम रहता है, पार्टी वाइज सेल्स रेट आप बना सकते हो या पर्टिकुलर एमआरपी से आप बिलिंग कर सकते हो। तो बहुत इसमें सिस्टम Busy Softwere में बहुत सिस्टम है, लेकिन जो नॉर्मल जो लोग करते हैं इसमें क्या है, जैसे आप परचेज का नया आइटम आप खोलते हो तो इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें डालना कंपलसरी है। आइटम का नाम आपको डालना है, ग्रुप आपको डालना है, इसका जो भी अल्टरनेट यूनिट का जो कॉन्फ़िगरेशन आपको करना है उस तरीके से आप कर सकते हो। जीएसटी का टैक्स रेट डालना है, एचएसएन नंबर डालना है, इसके बाद सेल्स रेट, Purchase Rate और इसकी जो एमआरपी है वो आपको डालनी है। इसके बाद यहाँ पे जो वेंडर का जो ऑप्शन है, वेंडर भी आप डाल सकते हो। तो इसमें जिस पार्टी से भी आप परचेज करते हो तो उसका नाम आपको यहाँ पे एंटर करना है। इसको वाई करने के बाद जैसे आप एंटर करोगे तो यहाँ पे आपके सामने लिस्ट अकाउंट्स की लिस्ट आ जाएगी। उसमें से जिस पार्टी से भी आप इसको खरीदते हो तो उसका आपको पता चल जाएगा और इसकी जो रिपोर्टिंग निकलती है कि इस पार्टी का कितना स्टॉक आपके पास बचा हुआ है या कितना सेल हुआ है, तो इस तरीके से रिपोर्ट निकालने के लिए इस ऑप्शंस का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों मैंने आपके लिए बताया है कि आप सेल्स रेट आपको डालना कंपलसरी है, Purchase Rate जैसे मेरी जो Purchase Rate है अभी आपके लिए मैंने बताया था, तो इसको मैं सेव कर देता हूँ। बाईस रुपये पिचासी पैसे Purchase Rate है और मैंने यहाँ पे फिफ्टी क्वान्टिटी सेलेक्ट करी है और इसको किया मैंने सेव।
यही तरीका रहता है आपका परचेज चढ़ाने का। यहाँ पे मैंने F2 किया तो दोस्तों मैंने पाँच बारह को एक परचेज का इनवॉइस चढ़ाया है। चढ़ाने के बाद अब जैसे आपको पता नहीं रहता कि कौन से आइटम अभी एक्टिव हैं, यानी एक तारीख से और आठ तारीख तक कौन सी आइटम की परचेज आपने चढ़ाई है और चढ़ाई है तो उसकी जो सेल्स रेट और Purchase Rate, जो आप Purchase Rate तो आपकी एक्चुअल है, लेकिन जो सेल्स रेट आपने डाल रखी है वो गलत तो नहीं है। गलत का मतलब जैसे उसमें मार्जिन ही नहीं है तो एक्चुअल मार्जिन तो उसी से मिलेगा, क्योंकि अगर दस रुपये का आइटम आपने खरीदा है और उसको दस रुपये दो पैसे में आप बेच रहे हो तो उसमें क्या मार्जिन आपको मिलेगा। तो इसकी रिपोर्ट चेक करने के लिए दोबारा से मैं वही रिपोर्ट आपके लिए बता देता हूँ। पाँच बारह को मैंने एक एंट्री करी है परचेज की, तो उसमें कितना Profit मुझे मिल रहा है, तो उसका अमाउंट कितना है और परसेंटेज उसका कितना है, एक बार चेक करके आपके लिए दिखा देता हूँ। कि यहाँ वापस से मैं डिस्प्ले पे क्लिक करता हूँ, अकाउंट्स बुक्स पे क्लिक किया, इसके बाद अकाउंट रजिस्टर कॉलमर का जो ऑप्शन है इस पे मैंने क्लिक किया, परचेज रजिस्टर पे मैंने क्लिक किया और इसके बाद मैंने यहाँ पे एंटर किया पाँच बारह, पाँच बारह डेट मैंने एंटर करी। इसके बाद जैसे मैं F2 करूँगा तो अब आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे ओनली उस आइटम का नाम आया है जो आपने परचेज चढ़ाई है। इसमें अदर एंट्री कुछ भी नहीं है, जैसे पार्टी का नाम नहीं है, डेट नहीं है, इसमें और चीज़ें नहीं है। और इसकी Purchase Rate क्या है, बाईस रुपये पिचासी पैसे, और इसकी सेल रेट कितनी है, तेईस रुपये इक्यानवे पैसे। और इसमें जो Profit मिला है कितना मिला है, अमाउंट 0.91, और इसका अगर परसेंटेज अगर कैलकुलेट करते हो तो 3.83 इसमें आपको मार्जिन मिला है। तो दोस्तों ये जो रिपोर्ट है तो आप लोग सेल परचेज करते हो लेकिन एग्जैक्ट आपको पता नहीं रहता कि कौन से आइटम में कितना परसेंट मार्जिन हमें मिल रहा है और या मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा है, बिल्कुल आप एक्चुअल तरीके से पता नहीं कर सकते। ये जो मैंने सिस्टम आपके लिए बताया है तो ये आप भी कर सकते हो, आपको करने में काफ़ी समय लगेगा और ये जो है काफ़ी समय लगता है, तो ये सभी के लिए फ्री में नहीं बता सकते क्योंकि सिस्टम कोई भी नया बनाया है और आपको इससे Profit भी हो रहा है, तो जहां आपका Profit हो रहा है तो आपका कहीं ना कहीं लॉस भी होगा। लॉस यानी आपको अमाउंट पे करना पड़ेगा। ऐसे ही जो मैं आपके लिए ये जो सिस्टम बता रहा हूँ तो इसमें कहीं ना कहीं आपको भी Profit मिलेगा। कारण जैसे आपको चढ़ाने के बाद आपका जो भी परचेज के इनवॉइस चढ़ते हैं, चढ़ाने के बाद आपको ये तो पता रहेगा कि मेरे को इतना परसेंट इसमें Profit मिल रहा है। लेकिन अगर जैसे मान लो आप बेसिक जैसे चलता हुआ आ रहा है उसी के हिसाब से आप काम करते हो तो आप बिल्कुल पता नहीं कर सकते कि कितना परसेंट Profit मेरे को मिल रहा है, ये आप पता नहीं कर सकते। आपको स्पेशल रिपोर्ट जो मैंने बनाई है इसके थ्रू आप पता कर सकते हो, या फिर अगर आपने कोई भी आइटम आपको पता है हंड्रेड का आप खरीदते हो और 110 का आप बेचते हो, पर्टिकुलर दो या चार आइटम आपके पास है तो आप पता कर सकते हो। लेकिन ये जो आपके एजेंसीज में जो प्रोडक्ट होते हैं, काफ़ी प्रोडक्ट होते हैं और किसी का पता नहीं रहता कि किसमें मार्जिन कितना मिल रहा है। हो सकता है आप उसको माइनस में बेच रहे हो, तो ये अगर आपको जैसे ही पता लगेगा, यानी आपको पता लगेगा कि मैं तो इसको माइनस में बेच रहा हूँ, तो उसको आप सही तो करोगे। सही करने के बाद मार्केट में जैसे कोई भी माल चला जाता है, चल मार्केट में माल जाने के बाद अगर वो उसको बेच देता है तो वो तो बोल सकता है कि सर आपने जो जिस रेट में बेचा है उसमें मैंने दो परसेंट मार्जिन करके उसको बेच दिया, तो ये तो आपको लॉस ही हुआ ना एक तरीके से। तो ये जो सिस्टम है वो आप करवा सकते हो। ऑप्शंस बहुत अच्छा है। चाहते तो बहुत लोग हैं अपने बिजनेस को इंक्रीज करने के लिए, उनकी एक्चुअल पोजीशन जानने के लिए, लेकिन दोस्तों इसमें आपको कहीं ना कहीं आपको भी इस सिस्टम में इन्वॉल्व होना पड़ेगा, यानी आपको भी इस सिस्टम के बारे में जानकारी होना चाहिए। ऑप्शंस Busy Softwere के अंदर जो भी आप चाहोगे वो रिपोर्ट आपके लिए मिल जाएगी, लेकिन उस रिपोर्ट को बनाने में काफ़ी समय लगता है। तो यहाँ पे अभी मैंने ओनली पाँच बारह का जो इनवॉइस चढ़ाया है उसकी रिपोर्ट मेरे सामने आई है। आपने एक महीने में जितने भी इनवॉइस चढ़ा रखे हैं तो उसमें जितने भी आइटम आपके एक्टिव हुए हैं, यानी जितने भी आइटम आपने परचेज किए हैं उनकी सेल रेट आपने डाल रखी है, Purchase Rate आपने डाल रखी है, तो उसका Profit आप पता कर सकते हो अमाउंट वाइज, और उसका मार्जिन जो परसेंटेज में है, कितना परसेंट हमें मिला है या मिलेगा, तो वो भी आप पता कर सकते हो। तो दोस्तों इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आप Busy Softwere सीखना चाहते हो, अगर आप अकाउंटेंट हो या कोई ऑपरेटर हो, यानी अपना जो चैनल है Account Sure Solution, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। आपने जो यूट्यूब पर जो अपना चैनल है उस पर जितनी भी वीडियो बनी हुई है, अगर उन वीडियो को आप देख लेते हो तो आप बहुत कुछ Busy Softwere के बारे में जानने लग जाओगे। और आगे आने वाले समय में मैं Busy Softwere से जो भी अच्छे अच्छे टॉपिक हैं, जिन मार्केट में प्रॉब्लम्स आती है Busy Softwere के रिगार्डिंग, या फिर बहुत से जो कस्टमर है वो कंप्लेन करते हैं कि सर हमारे को इस तरह की रिपोर्ट चाहिए, तो इस तरह की रिपोर्ट जो भी आपको रिपोर्टें चाहिए Busy Softwere में कंप्लीट तरीके से मिल जाती है। उसका जो सिस्टम बनाने में समय लगता है, और दोस्तों ये जो सिस्टम है इससे आपके भी बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होने वाला है। कारण ये है कि आपकी जो एक्चुअल पोजीशन है यानी कोई भी आइटम आप परचेज कर रहे हो तो सेल कितने में कर रहे हो, ये सारी जानकारी आपको इस रिपोर्ट के माध्यम से आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। दोस्तों अगर Busy Softwere के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हो तो अपना जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है, Telegram Group पे काफ़ी मेंबर्स जुड़े हुए हैं, 390 या 393 मेंबर्स हैं और सारे जो भी यूजर्स हैं Busy यूजर्स हैं।